gaslight नाम की एक बॉलीवुड मूवी रिलीज हुई है डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर और इसके लीड में है सारा अली खान, विक्रांत मैसी और चित्रांगदा सिंह। तो मैंने इस मूवी का ना ही ट्रेलर देखा था और ना ही मुझे पता था कि ये एक हॉरर मिस्ट्री थ्रिलर है। मैंने सोचा था कि होगी मिस्ट्री थ्रिलर, पर भाई ये तो हॉरर निकली और अपने को लगता है डर। तो करते हैं इसका रिव्यू, कैसी है ये मूवी। तो ये कहानी है मीशा नाम की अपाहिज राजकुमारी की, जो अपनी माँ की मौत के बाद अपने पिता से दूर रह रही है, जो बहुत समय बाद अपने पिता से मिलने पैलेस आती है। तब उसकी सौतेली माँ कहती है कि उसके पिता काम से बाहर गए हुए हैं और फिर मीशा को कुछ भूतिया चीज़ें होते हुए दिखती है। तो क्या है इन चीज़ों के पीछे की कहानी, आखिर उसके पिता सच में ही कहीं गए या नहीं, यही देखना है इस मूवी में हमें। तो बात करें डायरेक्शन तो मूवी हमें अपनी मिस्ट्री से बांधे रखती है। लास्ट में ऐसे दो शॉकिंग पॉइंट आते हैं जिसमें आप बिल्कुल भी प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे और मेरे लिए तो ये बेस्ट हॉरर मूवी निकल कर आती है बॉलीवुड की तरफ से, जो आपको डराती भी है और आप देखना चाहोगे कि आगे क्या होने वाला है, जो बहुत अच्छी बात है। और कितनी ही जगह पर तो आपको जंप स्केर्स भी आ जाएंगे। विक्रांत मैसी आपके लिए एक सरप्राइज पैकेज निकलेगी, जहां इनके मूवी में दो तरह के कैरेक्टर देखने को मिल जाएंगे। बंदे को और भी फिल्म मिलनी चाहिए, जहां स्टार्टिंग में आपको इनका सीधा साधा बंदे वाला कैरेक्टर देखने को मिलता है, तो दूसरी तरफ ग्रे वैन वाला। बात करें सिनेमेटोग्राफी की तो मूवी की टोन ज़्यादातर डार्क ही रखी गई है और जो लाइट्स का यूज़ किया है और हॉरर बना देता है सीन को, और वो थंडर स्टॉर्म बिजली गड़कने वाले सीन फटना तय है भैया। और जो पैलेस की लोकेशन को इतना डार्क तरह से यूज़ किया है, ट्रेडिशनल के साथ भूतिया खंडर वाली फीलिंग आती है। बात करें म्यूजिक की तो मूवी में आपको कोई सॉन्ग सुनने को नहीं मिलता और कुछ और कुछ जगहों पर बीजीएम में आपको हॉरर मूवी में सर सराहट वाला साउंड होता है वैसा सुनने को मिलता है। और जिन सीन्स में बीजीएम और एकदम साइलेंट रखा गया है उनमें आपको सन्नाटे के साथ जो धक धक वाली फीलिंग आएगी, मतलब दिल बैठ जाएगा। बात करें ऑल ओवर व्यू की तो मेरे लिए ये एक सरप्राइज पैकेज निकल कर आई है, जहाँ बहुत समय बाद एक बढ़िया हॉरर आपको देखने को मिल जाती है। तो मेरी तरफ से मूवी आप जरूर देख सकते हो और हॉरर के फैन हो तो अभी जाकर देख सकते हो। बिना भूत के भी फिल्म आपको अपनी सिनेमेटोग्राफी, बीजीएम और मिस्ट्री से डरा देगी। तो यही था मेरा रिव्यू, आशा करता हूँ पसंद होगा। लाइक करें, सब्सक्राइब करें MKTV को।